जय श्री राम दोस्तों। दोस्तों ईओडी एनालिसिस के वीडियो में आप लोग का स्वागत है। तो कल 11 तारीख को जो वीडियो अपलोड किया था तो उसमें आज के लिए बोला था कि 92% चांस है जहां पर ओपन है और जहां पर क्लोज है वो दोनों आसपास होंगे। भले ही मार्केट हजार पॉइंट ऊपर चला जाए, हजार पॉइंट नीचे आ जाए, लेकिन ये सारा भरतनाट्यम करके वो क्लोज ओपन के पास ही करेगा। अच्छा, और सेकंड चीज फॉल के लेवल्स दिए थे। थर्ड चीज स्विंग हाई फोरकास्ट किया था, वहां से 1200 से 1500 पॉइंट का फॉल फोरकास्ट किया था। और इन सारी फोरकास्टिंग में ऑलमोस्ट एवरीथिंग इज डन। अब देखते हैं आगे क्या सीन है। दोस्तों ये bank nifty का फ्यूचर चार्ट का डेली टाइम फ्रेम है और इसमें कल न्यू मून और आज यहाँ पर पहली भी चीज जो अपन नोटिस कर रहे हैं वो ये कि ग्रेटर देन एवरेज वॉल्यूम आया है। बट हाँ, वो अपनी जो 1200 पॉइंट वाली फोरकास्ट थी इट इज डन। 1200 से 1500 बोला था तो मिनिमम इज डन, 1500 भी आ जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। Forecast is done. Day high का फोरकास्टिंग, लेवल का फोरकास्टिंग और वहां से फॉल के मैग्नीट्यूड की फोरकास्टिंग, एवरीथिंग इज डन। अब यहाँ पे दोस्तों ये जो अबव एवरेज वॉल्यूम तो आया है, बट ये जो कैंडल प्राइस एक्शन ट्रेडर के हिसाब से, उनके हिसाब से क्या है, डोजी कैंडल है। डोजी कैंडल में प्राइस एक्शन क्या बोलता है कि भैया हमारे बस का नहीं है, तो वो हमें पता है प्राइस एक्शन वालों की लिमिटेशन, सीमा और रेखा जहां पे खत्म होती है उसके 200 किलोमीटर ऊपर से Market Profile और उसके स्ट्रक्चर की अंडरस्टैंडिंग स्टार्ट होती है। देखो मॉर्निंग में मार्केट चढ़ा, कैसे चढ़ा तो मैं आप लोग को एक चीज हमेशा सिखाता हूं कि आफ्टरनून के जो हाई और लोज हैं वो मार्क्ड रहने चाहिए। तो ये कल का जो आफ्टरनून का जो लो था दोस्तों, वहां से मार्केट झटका लिया, ऊपर भागा और कहां तक भागा, ये जो कैंडल आप लोग को दिख रही है ना आफ्टरनून में जिसने झटका दिया था, वहां पर आके थोड़ा कंसोलिडेशन और फिर उसके बाद फॉल। फॉल कहां तक दोस्तों, तो ये जो आफ्टरनून का कंसोलिडेशन है ट्रेंड डे वाला, ये यहां तक आया। 240 का अपन ने लेवल दे रखा था कि 240 अगर क्रॉस होता है, 47,240 का लेवल अगर क्रॉस होता है क्लोजिंग बेसिस पर तो 47,000 आ रहा है। क्या हुआ उसके साथ, तो पहला टारगेट हिट हो गया। ये रहा दोस्तों 47,240 का लेवल, जो कि मैं पिछले 3-4 दिनों से देखे देते हुए आ रहा हूं। मार्केट वहां पर आया, क्रॉस किया, लेकिन क्लोज्ड अबव इट और फिर उसके बाद रिट्रेस कर गया। तो अभी ये 47,000 आएगा कि नहीं आएगा नहीं पता, बट उम्मीद है कि आना चाहिए। मैंने बीटीएसटी हालांकि नहीं लिया है, बट बैकग्राउंड कलर से आप लोग को ये समझ में आ रहा होगा कि जो मॉर्निंग का बायस है वो काइंड ऑफ बेरिश है। अब मैं आप लोग को लेके चलता हूं सबसे पहले तो किस पे, Order Flow के चार्ट पे, बिकॉज जो चीज प्राइस एक्शन ट्रेडर को सपने में भी नहीं दिखाई देती वो चीज order flow में आंखों के सामने हमेशा रहती है। तो दोस्तों ये है bank nifty का 5 मिनट का bank Nifty continuous contract 5 minute का order flow का चार्ट। तो यहां पर अगर आप देखो तो मॉर्निंग कैंडल टाइम पास, फिर उसके बाद एकदम से यहां पर सेलर ट्रैप होता है, उसको ट्रैप किया जाता है और फिर मार्केट तेजी से बिना कोई मौका दिए भागता है ऊपर की तरफ। कहां तक जाता है? जब तक बायर फिर से ट्रैप नहीं हो जाता। और बायर के ट्रैप होने से पहले बायर पहले एग्जॉस्ट होता है। ये Exhaustion सिर्फ, और ये Exhaustion मैंने वीडियो में नहीं डाला, वो पहले एग्जॉस्ट हुए, उसके बाद ट्रैप हुए, और ट्रैप होने के बाद पूरा फॉल कहां तक, 47,240 का लेवल था दोस्तों, यहां तक आया। उसके नीचे फिर से सेलर ट्रैप हुए, फिर से सेलर ट्रैप हुए, रिकवरी और फिर टाइम पास। अब ये जो मूव्स है ना दोस्तों, आज जो मूविंग एवरेज क्रॉसओवर का स्मार्ट कॉम्बिनेशन यूज करने वाले वो आज रेड में है, सपोर्ट रेजिस्टेंस यूज करने वाले वो आज रेड में है, सप्लाई डिमांड यूज करने वाले वो आज रेड में है, और हार्मोनिक्स यूज करने वाले वो भी आज आंसू बहा रहे हैं। तो प्राइस एक्शन और उसकी लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग, सिंस वो स्टडी अपाहिज है तो वो आपको मेंटली अपाहिज बना ही देगा, इट्स हैंडीकैप्ड, सिंपल। अब मैं आप लोग को ये जो यहाँ पे दिख रहा है ना, ये मैं आप लोग को दिखाता हूं कि टेलीग्राम पर या रादर मेरे टेलीग्राम चैनल पर इसमें से इस सिंपल से कंसोलिडेशन में कितने से ट्रेड, कितने ट्रेड अपन को मिल सकते थे। आई एम नॉट सेइंग कि आपको सारे ट्रेड करने, जो आपको अच्छा लगे वो ट्रेड करना है, बट मैं आप लोग को ट्रेड दिखाता हूं। तो ये दोस्तों सबसे पहला 47,240 के लेवल से 300 पॉइंट का बाउंस, ये है बाउंस नंबर 1। फिर स्टैक्ड इंबैलेंस के अंदर high volume node second highest hierarchy वाला, वहां से बाउंस बैक आया, कितने का, 170 पॉइंट्स का फॉल आया। फिर उसके बाद पाई जोन, जिसका वीडियो पड़ा हुआ है यूट्यूब पर, वहां से बाउंस आया 130 पॉइंट्स का। फिर उसी पाई जोन पर वापस आके सेलर्स एब्जॉर्ब हुए, एब्जॉर्प्शन का वीडियो भी यूट्यूब चैनल पर पड़ा हुआ है, और वहां से दोस्तों 240 पॉइंट का राइज आया, बाउंस आया। फिर स्टैक्ड इंबैलेंस पे वापस गया और वहां से वापस फिर 180 पॉइंट्स का बाउंस आया। ये 5 ट्रेड थे दोस्तों, और ये 5 ट्रेड वो सारे ट्रेड हैं जो आप मेरे सिर्फ यूट्यूब वीडियोस देख के ले सकते थे और छाप सकते थे। तो इसलिए मैंने यहां पर लिखा है कि पैसा बनाने के लिए मेरा जो फ्री कंटेंट है वही बहुत है, सीटीसी में आने की जरूरत नहीं है। फिर उसके बाद यहां पर Exhaustion, टाइम पास, फिर उसके बाद they try to break past, again exhaustion, ये जो भी आ रहा है कहां पर आ रहा है, स्टैक्ड इंबैलेंस पे, ये एब्जॉर्प्शन, Exhaustion, दोबारा अटेम्प्ट, फिर से Exhaustion. जब इतने सारे अटेम्प्ट करके वो एग्जॉस्ट हो गया तो वापस they came back to the price जहां पर सेलर एग्जॉस्ट हुए थे, और फिर उसके बाद वहीं पे कंसोलिडेशन, मामला खत्म। टीपीओ चार्ट में एक ऐसा दिख रहा है। तो अब दोस्तों मुझे नहीं पता Market Profile के, Market Profile के बेसिक टर्मिनोलॉजी तो आप लोग को पता है, बट आई डोंट नो कि how far you have travelled in your understanding of market structure. So मैं आप लोग को बस कुछ कुछ चीजें जो शायद इजीली समझ में आ जाए वो एक चीज ये नोटिस करो जो ऑब्वियस है, पिछले दो दिनों में सेम जगह पे पीओसी बनी हुई है, सेम जगह पे पीओसी बनी हुई है, जिसका मतलब this becomes the stopping stopping price, stopping price of what, इस फॉल का। तो ये हो गया इस फॉल का मीन। फिर उसके बाद इस पीओसी को अगर आप ऐसे मर्ज कर देते हो दोनों प्रोफाइल को, तो ऊपर टीपीओ ज्यादा है, नीचे टीपीओ कम है। तो ऊपर टीपीओ ज्यादा है, इसका मतलब क्या हो रहा है, पैसिव सेलिंग हो रही है। ये टीपीओ काउंट के वीडियो मिल जाएगा, यूट्यूब पर पड़ा हुआ है। और फिर उसके बाद लेकिन नीचे बड़ी सी टेल है, ये टेल कौन क्रिएट करता है, स्मार्ट मनी। तो स्मार्ट मनी की एग्रेसिव बाइंग में और पैसिव सेलिंग के बीच में लड़ाई चल रही है पिछले दो दिनों से। और इस लड़ाई का जो भी क्या कहते हैं निष्कर्ष है वो दोस्तों बहुत जल्दी निकलेगा, बिकॉज यहां पर जो है 18 टीपीओ हो चुके हैं। अब अगर मार्केट को गिरना है तो कल ही गिरना, कल से ही गिरना शुरू हो जाना चाहिए फॉर फर्दर फॉल, बिकॉज दो दिन का कंसोलिडेशन हो गया। And yes this is consolidation. <laughs> ठीक है, सो ये जो झटके हैं ये मैटर नहीं करते Market Profile के लिए। Market profile trader does not follow price alone, वो स्ट्रक्चर और वैल्यू फॉलो करते हैं। एनीवेज, तो यहाँ पे दो दिन से बैलेंसिंग हो रही है, ऊपर से रिजेक्शन आ रहा है, नीचे से रिजेक्शन आ रहा है, और टेल की वजह से स्मार्ट मनी का एग्रेशन यहाँ पे दिख रहा है और ऊपर टीपीओ काउंट की वजह से पैसिव सेलिंग भी दिख रही है। तो एग्रेसिव बाइंग और पैसिव सेलिंग के बीच की लड़ाई है। इसलिए दोस्तों कल का जो फर्स्ट हाफ है वो साइडवेज सा होने के हाई चांसेस हैं। और फिर उसके बाद अगर वो नीचे की तरफ आता है तो नीचे की तरफ ये 47,000 जो 240 का मैंने लेवल दे रखा है ना, वो क्रॉस होते ही फिर ये सिंगल जो भी 47,000 है ना ये टच होगा, और ये इसके बाद फिर इधर पे तो लॉन्ग टर्म एक्सेस है, बट यहां तक पहुंचने के चांसेस कम है। 47,000 के नीचे प्राइस का जाना मेरे को अभी तो नहीं दिख रहा, और कल मॉर्निंग में नई इंफॉर्मेशन आ गई तो डिफरेंट है। So we are expecting consolidation in the first half. तो अगर देखो मार्केट ऊपर की तरफ खुला, अगर ऊपर की तरफ खुला और तुरंत नीचे नहीं आ पाए तो फिर दी एंड, और अगर नीचे की तरफ खुला तो फिर ज्यादा नीचे नहीं जा पाएगा बिकॉज ये स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन है। और ये स्ट्रॉन्ग रिजेक्शन कहां से आया है? सिंगल प्रिंट से। सिंगल प्रिंट का वीडियो यूट्यूब पर पड़ा ही हुआ है मेरे चैनल पर, वो आप लोगों ने देख लिया होगा सिंगल प्रिंट का क्या मतलब होता है। तो ये सिंगल प्रिंट और ये सिंगल प्रिंट, स्मार्ट मनी यहाँ पे बाय कर रही है, स्मार्ट मनी यहाँ पे बाय कर रही है, तो डाउन साइड का जो रास्ता है वो लिमिटेड है, कल के लिए तो लिमिटेड है। तो कल मार्केट अगर नीचे की तरफ आता भी है तो that will be an excellent buying opportunity. और अगर सरप्राइज देके इसी के ऊपर बिल्ड करके ऊपर निकल जाता है तो पहले ढेर सारे स्टॉप लॉस ट्रिगर होंगे, एक्सेजरेटेड मूव आएगा, ऊपर ही कंसोलिडेशन होगा और फिर उसके बाद ही निकल पाएगा। तो इसलिए कल अप ट्रेंड को भी दिमाग से निकाल दें, कल डाउन ट्रेंड को भी दिमाग से निकाल दें, और फर्स्ट हाफ में साइडवेज मार्केट और फिर उसके बाद न्यू क्लू मिलेगा जो कि मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपडेट कर दूंगा। क्लॉक रेडी हो रही है तब। ऑलराइट दोस्तों, दैट वाज ऑल। तो आज कुछ फिक्स अपने पास लेवल जैसे नहीं है, लेवल वही है जो पुराने हैं और स्मार्ट मनी की एग्रेसिव बाइंग और पैसिव सेलिंग के बीच में फाइट चल रही है। तो ऐसे में लेट द स्ट्रक्चर रिवील कि क्या होने वाला है और अपन को बस कल फर्स्ट जो कल का दिन जो फर्स्ट हाफ है, मॉर्निंग है, बस वही वेट करना है और फिर उसके बाद अपन को कुछ ना कुछ क्लू मिल जाएगा और जो भी क्लू मिलेगा once again I update in my Telegram channel. दोस्तों अगर आप लोग को bank nifty के order flow and market profile related intraday live updates चाहिए तो मेरे टेलीग्राम चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है। लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और एक बार सेवा का मौका दें और सेवा अच्छी लगे तो टिके रहें, सेवा अच्छी ना लगे तो जय श्री राम।